Indore. Indore is the city of the Madhya Pradesh. Is also called the mini Mumbai of MP. Indore आने के काफ़ी transport उपलब्ध है, फ़्लाइट, ट्रेन, बस। चलो अब देखते हैं अपन indore में कहाँ कहाँ घूम सकते हैं। rajawada palace दो शताब्दी पहले होलकरों द्वारा इसे बनवाया गया था, बट अभी कंस्ट्रक्शन वर्क के कारण यह बंद है। इसी के सामने है कृष्ण मंदिर, जो कि पत्थरों द्वारा बनाया गया है। इसी मंदिर में एक छोटा सा गार्डन भी बनाया हुआ है। राजवाड़ा से दो से तीन किलोमीटर दूर ही है lalbagh palac, जहाँ पर राजा महाराजाओं के शासनकाल की चीज़ें, वस्तुएं, उनका रहन सहन बताया गया है। जहाँ का जाने का कॉस्ट है ओनली टेन रुपीज़। उसके बाद हम ऑटो लेके या आई बस से चिड़ियाघर जा सकते हैं। चिड़ियाघर घूमने में आपको एक से डेढ़ घंटा लग सकता है। काफ़ी बड़ा है ये। यहाँ पे काफ़ी जंगली जानवर सब कुछ देखने को मिलेगा। इस चिड़ियाघर में मैजिक मिरर्स भी लगे हुए हैं, जो कि काफ़ी फनी। उसके बाद आप जा सकते हो khajrana temple. यह गणेश मंदिर काफ़ी मान्यता वाला मंदिर है। इतना घूमने के बाद भूख तो ज़रूर लगी होगी आपको। आप जा सकते हो छप्पन, जो कि स्ट्रीट फूड के लिए काफ़ी फेमस है indore में। एक और फेमस जगह है स्ट्रीट फूड के लिए indore में, वो है sarafa मार्केट, जो कि नाइट के टाइम ही ओपन रहता है। indore के आसपास एडवेंचर करने की जगह तो हम चलते हैं simcha island, जहाँ पर एडवेंचर्स की सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, जिसका कॉस्ट आपको पड़ेगा सिक्स हंड्रेड से ट्वेल्व हंड्रेड के बीच। simcha island indore से आपको ट्वेंटी फाइव किलोमीटर दूर पड़ेगा। simcha island के कुछ ही दूर आपको मिलेगा nakhrali dhani, जहाँ पर आपको Rajasthani foods, culture and adventures देखने को मिलेगा। indore से थर्टी से थर्टी फाइव किलोमीटर की दूरी आपको ग्रीनरी, कल्चर एंड वाटरफॉल्स जैसी चीज़ें आपको बारिश के मौसम में देखने को मिलेगी। मोहाली वाटरफॉल, यह indore से थर्टी किलोमीटर दूर है। फिर आते हैं patalpani, यहाँ पर आपको बहुत ही सुंदर वाटरफॉल देखने को मिलेगा। मेरी ओर से तो एडवाइस है, यहाँ आप यहाँ पर ज़रूर जाइएगा, काफ़ी सुंदर जगह है। फिर आते हैं jam gate, यह भी काफ़ी सुंदर हरियाली जगह है जहाँ पे आप एडवेंचर्स कर सकते हैं। Thank you for watching, like, comment, share and subscribe.